Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS। और CSAT की आज की क्लास के अंदर हम डिस्कस करेंगे average. Average CSAT point of view से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और सभी को पता है कि आजकल जो क्वेश्चंस आ रहे हैं वो कैसे आ रहे हैं, number system, average, ratio, percentage, यही चार पाँच मेन टॉपिक है, उन्हीं पे से क्वेश्चंस आ रहे हैं। और क्वेश्चंस आ रहे हैं एनालिटिकल टाइप्स, मींस कि सिर्फ आपकी लॉजिकल एबिलिटी चेक करी जा रही है कि हाँ जी आप क्वेश्चंस को कैसे चेक करते हो, कैसे देखते हो, है ना। तो अभी आज की क्लास के अंदर हम कंसेप्ट ही डिस्कस कर रहे हैं। कंसेप्ट किसका डिस्कस कर रहे हैं? एवरेज के अंदर भी हम batting & bowling average का कंसेप्ट डिस्कस कर रहे हैं। आपको पता होगा batting & bowling average पे क्वेश्चंस आ जाते हैं, batting average, bowling average, ठीक है ना, इस तरह से क्वेश्चंस आ जाते हैं। रन रेट, तो स्टूडेंट हो जाते हैं कंफ्यूज, तो उसकी कंफ्यूजन को आपके को सॉर्ट आउट करना है। एक डाउट क्लियरिंग सेशन रहने वाला है ये आप लोगों के लिए। तो इसके अंदर देखिए, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए average, average, batting average, bowling average और रन रेट, ये तीन वर्ड्स यूज होते हैं, ठीक है। अब बैटिंग एवरेज की अगर मैं बात करूं तो क्या होगा, टोटल जितने भी रन स्कोर करे हैं एक, ठीक है ना, और उसको डिवाइड करना अपन total number of innings, means एक प्लेयर ने टोटल कितने रन स्कोर करे और उसने नंबर ऑफ इनिंग्स कितनी प्ले करी है, तो उस केस के अंदर आपको एवरेज कैलकुलेट कर रहे हो तो क्या करोगे, total run score divided by total number of innings, clear. जो दूसरा आता है Bowling Average. Bowling Average क्या होती है? Bowling Average होती है कि जो बॉलर है, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग हम एवरेज कैलकुलेट करेंगे। तो क्या आता है, टोटल रन्स गिवन, मींस की जो बॉलर है वो कितने रन्स दे रहा है पर्टिकुलर विकेट्स के लिए, तो divided by number of wickets taken, उसने कितने विकेट्स ली है जिसके अंदर उसने कितने रन्स दिए, तो उसके लिए क्या करोगे आप, Bowling Average कैलकुलेट करते हैं। डन। तो Bowling Average पे क्वेश्चन आ जाता है, batting average पे क्वेश्चन आ जाता है। और जो तीसरी टाइप के क्वेश्चंस बन रहे हैं वो बन रहा है run rate. Run rate, run rate में कंफ्यूज नहीं होना, run rate again this is average, okay. तो ये कैसे कैलकुलेट करोगे, total runs divided by total number of overs. अब जितने भी ओवर्स हैं उसको अगर हम टोटल रन से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगी, रन रेट आ जाएगी। क्लियर है सभी को? हाँ जी। तो अब देखो क्वेश्चन से और अच्छे से आप लोगों को क्लियरिटी आ जाएगी। हाँ जी, को क्वेश्चन कर रहे हैं, देखिए क्या। अब पहला क्वेश्चन है स्क्रीन पे, क्या है, a cricketer has a mean score. अब एक और point, mean score, mean score means क्या है, एवरेज की बात हो रही है, मीन मींस एवरेज, कुछ नहीं है। ऑफ 60 रन्स इन 10 इनिंग्स, 10 इनिंग्स तक उसकी एवरेज कितनी है, 60 रन्स की है। Find out how many runs are to be scored in 11th inning to raise his mean score, mean score means average, to 62। अभी हमने क्वेश्चन के अंदर, अभी जो लास्ट स्क्रीन थी उसके अंदर हमने स्लाइड में क्या चेक किया कि Bowling Average क्या होती है आपके पास में और batting average क्या होती है। तो batting average क्या थी, total runs divided by total number of innings. अब यहाँ पे आपके पास में क्या कह रहे हैं, yes mean score, that means कि एवरेज 60 रन है, नंबर ऑफ इनिंग्स कितनी है 10, दैट मीन्स कि 10 इनिंग्स के अंदर टोटल रन्स कितने बने, in 10 innings कितने बनेंगे? 60 इंटू 10, दैट मीन्स कितने हो गए आपके पास में? 600। आगे क्या है? Find out how many runs are to be scored in 11th inning to raise his mean score in 62। Mean score कितना करना है? 62। और टोटल इनिंग कितनी हो गई? टोटल रन कितने चाहिए? दैट मीन्स हमें total run in 11 inning, 11th नहीं कह रही हूं मैं, 11 इनिंग्स कितना हो गया? यस, 10 इनिंग थी, 11 है अभी, और रन कितने चाहिए मुझे? 62। कितना हो गया आपके पास में? दैट मीन्स कि 11th इनिंग के अंदर, 11th इनिंग के अंदर कितने रन्स चाहिए? 682 माइनस 600 कितना आ गया आपके पास? 82। तो आंसर क्या आ जाएगा? 82 will be the correct answer. Point clear है? यस। टोटल कैसे कैलकुलेट करेंगे? Average into number of inning, total आ गया। अब उसने कहा है कि एक और इनिंग अगर हम प्ले करते हैं तो उस केस के अंदर अभी एवरेज इंक्रीज करनी है, एवरेज इंक्रीज करनी है, कितनी चाहिए हमें? 62। अब इसी तरह के क्वेश्चन के अंदर थोड़ा सा अगर हम अलग तरीके से सोचते हैं तो उस केस में आप यहाँ पे देखो, यस, कि 60 रन्स पे 60 रन्स की एवरेज आ रही है 10 इनिंग्स के अंदर। अब एक इनिंग और करनी है और एवरेज कितनी बढ़ रही है? 62 हो रही है, दैट मीन्स कि 2 से बढ़ रही है। अब जो 2 का जो डिफरेंस आएगा वो पूरी की पूरी टोटल पे आएगा। टोटल अभी कितने हो गए? 11 इनिंग्स हो गए, 11 इंटू 2, दैट मीन्स कि 22 रन्स का फर्क पड़ना चाहिए। दैट मीन्स कि कितना हो गया? 60 प्लस 22 कितना आ गया? 82। डायरेक्टली 82 आंसर आ जाएगा। ओके, क्लियर है? यस। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? A cricketer played 80 innings and scored an average of 99 runs. कितने रन्स बनाए? 99 रन्स बनाए। His score in the last inning is 0 run. Last के अंदर उसने कितना बनाया? 0 रन बनाया। कह रहा है कि to have average of 100 at end his score in the last inning should have been, कितना स्कोर होना चाहिए? अभी उसने लास्ट के अंदर जो इनिंग थी उसके अंदर 0 स्कोर बनाया, ठीक है। अब कह रहा है कि बताओ अगर मुझे जो एवरेज है 100 की चाहिए तो लास्ट इनिंग के अंदर उसको कितने रन बनाने चाहिए थे। अब कितने का फर्क पड़ रहा है, ध्यान से देखो कितने का फर्क पड़ रहा है। यहाँ पे 99 है, 100, दैट मीन्स कि 1 से इंक्रीमेंट चाहिए मुझे, 1 से इंक्रीमेंट चाहिए और टोटल नंबर ऑफ इनिंग्स कितनी है? 80, पूरी 80 के 80 के ऊपर, दैट मीन्स कि आंसर क्या आ जाएगा डायरेक्टली आपके पास में 80 आ जाएगा। 0 के अंदर ऐड कर दिया ना, 0 है लास्ट, हमें इंक्रीज करना है कितना? 80, तो कितना हो गया आपके पास में 80। डायरेक्टली कर पा रहे हो? देखो वैसे डिटेल में बताती हूँ मैं। देखो 80 इनिंग्स है, कितना हो गया? 80 इंटू नाइन्टी नाइन, ये हो गया आपके पास में नौ आठे बहत्तर। क्लियर? अब देखो हमें कितना चाहिए, हंड्रेड, हंड्रेड एवरेज हंड्रेड, तो टोटल रन्स कितने चाहिए हमें? टोटल रन्स, हाँ जी, hundred into eighty, that means कि एट थाउजेंड। मीन्स जो लास्ट वाली इनिंग थी जिसके अंदर जीरो स्कोर हो रहा था, अगर उसके अंदर कितना स्कोर हो जाता एट्टी का, तो कितना हो जाएगा आपके पास में? यस, एवरेज हो जाएगी आपकी हंड्रेड की। बताओ इसमें कोई डाउट? बिल्कुल क्लियर है? बिल्कुल यस। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है एक क्रिकेटर स्कोर सम रन्स। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, some runs in the continuous nine innings, he scored hundred runs in tenth inning. Nine तक कुछ स्कोर था, हमें नहीं पता कितना था, बट साथ में कह रहा है कि हंड्रेड रन्स उसने बनाए टेंथ इनिंग के अंदर, and increase his average by eight run, और उसकी जो एवरेज है वो कितनी इंक्रीज हो गई, एट रन से इंक्रीज हो गई। What was the average of runs at the end of tenth inning, tenth inning के बाद एवरेज कितनी होगी? हाँ जी, वन मोर थिंग, थोड़ा सा आपको क्वेश्चन का जो अप्रोच है करने की वो चेंज करनी है। कैसे? देखो अभी क्वेश्चन को देख के आपने ये देखना है क्या मैं इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकती हूँ, क्या ये जो डाटा है मेरा सफिशिएंट है, क्योंकि डाटा सफिशिएंसी पे बेस्ड क्वेश्चन आ जाते हैं। इस क्वेश्चन को मुझे सोल्व करने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है। ओके, तो जैसे यहाँ पे है, अब उसने कहा है कि हाँ जी सम रन्स उसने बनाए नाइन इनिंग्स के अंदर, ठीक है, और कह रहा है कि what is the average of runs at the end of tenth inning. तो क्या हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं? यस, बिल्कुल कर सकते हैं। कैसे करेंगे? अगर मैं मान के चलूं, अगर मैं मान के चलूं कि उसकी जो एवरेज है, ठीक है, average up to ninth inning कितनी है, एक्स है, दैट मीन्स कि उसके जो टोटल रन्स हैं वो कितने हो गए, नाइन एक्स। कितने रन्स है उसके, नाइन एक्स। अब उसने क्या कहा कि टेंथ इनिंग के अंदर सौ रन और बना लिए, दैट मीन्स कि जब टेंथ इनिंग होगी तो नाइन एक्स तो रन पहले से ही थे, नाइन एक्स रन पहले ही थे, उसके अलावा उसने हंड्रेड रन और बना लिए, तो एवरेज क्या हो गई, इंक्रीज हो गई बाई एट रन। अब देखो पहले कितनी थी आपके पास में, नाइन इनिंग्स थी, अभी टोटल कितनी है, टेन इनिंग्स। तो एवरेज कैसे कैलकुलेट करते हैं, एवरेज कैसे करते हैं, total runs divided by number of innings. Number of innings अभी कितनी है अपने पास में, टेन, और एवरेज कितनी बढ़ गई, एट से।
ये पॉइंट क्लियर? कितना आ गया आपके पास? Nine x plus hundred is equal to ten x plus eighty. That means x की वैल्यू क्या आ गया आपके पास? ट्वेंटी। एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास? ट्वेंटी। मीन्स नाइन्थ इनिंग तक एवरेज कितनी थी? ट्वेंटी थी। और उसने कहा कि अभी कितनी बढ़ गई एवरेज? एट से बढ़ गई है। दैट मीन्स कि at the end of tenth inning average कितनी हो जाएगी? Yes, twenty plus eight, that means कि ट्वेंटी एट। सो आंसर क्या आ गया आपके पास? Twenty eight will be the correct answer. Clear? बिल्कुल। नेक्स्ट देखिए, यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है स्क्रीन पे। क्या है क्वेश्चन? एक क्रिकेटर हुज बॉलिंग एवरेज, अभी क्या आ रहा था? बैटिंग एवरेज, अभी क्या आ रहा है? बॉलिंग एवरेज, ठीक है। Bowling average is twelve point four runs per wicket, per wicket. अभी हमने देखा कि एवरेज का फॉर्मूला क्या था? बॉलिंग एवरेज, बॉलिंग एवरेज क्या होती है? Total runs given divided by number of wickets. अब यहाँ पे विकेट्स है आपके पास में, इनिंग्स नहीं है, ठीक है। अब अगर मान लो ये नंबर ऑफ विकेट्स है तो टोटल रन्स आप कैसे कैलकुलेट करोगे? Average into number of wickets, simple. अब यहाँ पे देखो क्या question, a cricketer whose bowling average is twelve point four runs per wicket takes five wickets for twenty six runs and thereby decrease his average by zero point four. Then find out number of wickets taken by him before his last match. Last match से पहले उसके विकेट्स ने कितने विकेट्स लिए थे? तो अगर मैं ये कंसीडर करूं कि लास्ट मैच से पहले, यस, लास्ट मैच से पहले, before last match number of wickets कितनी है? एक्स है, ठीक है, एक्स है। तो टोटल रन्स कितने बनेंगे? तो टोटल रन्स कितने होंगे उसके? हाँ जी बताओ, टोटल रन्स कितने होंगे? एवरेज है ट्वेल्व पॉइंट फोर, विकेट्स है एक्स, दैट मीन्स कि टोटल रन्स कितने बने उसके? ट्वेल्व पॉइंट फोर एक्स। अब साथ में उसने क्या कहा? He takes five wickets for twenty six runs, छब्बीस रन पे पांच विकेट्स लिए उसने, दैट मीन्स कि रन कितने हो गए? यस, रन्स और नंबर ऑफ विकेट्स कितनी होगी? अब दोबारा से एवरेज हम कैलकुलेट करेंगे तो नंबर ऑफ विकेट्स पहले कितनी थी? एक्स थी, अभी उसने फाइव विकेट्स और ले ली। और यहाँ पे क्या कह रहा है? एवरेज डिक्रीज बाय zero point four, zero point four से डिक्रीज हो गई है, पहले कितनी थी? ट्वेल्व पॉइंट फोर, अब जीरो पॉइंट फोर डिक्रीज हो गई, दैट मीन्स कि कितनी रहेगी? ट्वेल्व। क्लियर? कैलकुलेट करेंगे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपके पास, कितना आ गया? ट्वेल्व पॉइंट फोर X plus twenty four is equal to twelve x plus sixty, कितना हो गया zero point four x is equal to, ये हो गया आपके पास में ट्वेंटी सिक्स। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास में, यस x की वैल्यू आ जाएगी आपके पास, आ, ये आ गया बेटा अपने पास में थर्टी सिक्स आएगा। कितना है विकेट्स फॉर ट्वेंटी सिक्स रन है ना, ये कितना ट्वेंटी सिक्स रन है, ये ट्वेंटी सिक्स है। एक बार कैलकुलेशन दोबारा से चेक करो, देखो क्या है ट्वेंटी सिक्स है। जब ट्वेंटी सिक्स है तो यहाँ पे कितना आएगा थर्टी फोर, थर्टी फोर आएगा। तो वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, हाँ जी वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में x की, x is equal to हो जाएगा आपके पास में, ये हो गया दो बटे पाँच, दो से सत्रह, सत्रह पाँच पिचासी, that means eighty five. So eighty five will be the correct answer. हाँ जी बताओ कोई इसके अंदर डाउट आ रहा? देखो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि बॉलिंग एवरेज क्या होती है। बॉलिंग एवरेज की क्या होती है, आपके पास में जितने भी रन है divided by number of wickets, number of wickets और रन। दैट मीन्स कि अगर मुझे टोटल रन कैलकुलेट करने हैं तो क्या करूंगी मैं, एवरेज को विकेट से मल्टीप्लाई कर दूंगी। तो टोटल नंबर ऑफ रन कितने हैं, यस ट्वेल्व पॉइंट फोर एक्स आ गया, ठीक है। अब उसने कहा है कि अब पांच विकेट दिए उसने ट्वेंटी सिक्स रन पे, ट्वेंटी सिक्स रन है, दैट मीन्स कि अभी उसके पास में कितना हो गया ट्वेल्व पॉइंट फोर प्लस ट्वेंटी सिक्स। अब अगर मैं एवरेज देखूं, एवरेज तो कितनी होगी आपके पास में, divided by x plus five, five wickets और दिए, पहले एक्स विकेट्स थे, फाइव विकेट्स और दे दिए, दैट मीन्स कि अभी उसी के अकॉर्डिंग हम कैलकुलेट करेंगे। और उसने कहा है कि जो एवरेज है जीरो पॉइंट फोर से कम हो गई, पहले कितनी थी ट्वेल्व पॉइंट फोर, इसमें से जीरो पॉइंट फोर को मैंने माइनस किया, कितना आ गया आपके पास ट्वेल्व। तो कैलकुलेट करेंगे आंसर आ जाएगा, कितना आ गया एट्टी फाइव। क्लियर? यस। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास, a man whose bowling average is twenty four takes four wickets for forty runs, बिल्कुल सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन है, and thereby decrease his average by one, the number of wickets taken by him before his last match. हाँ जी देखिए अगर हम कंसीडर करते हैं number of wickets before last match x, that means कि जो टोटल रन्स है, टोटल रन्स कितने हो जाएंगे, हाँ जी बताइए टोटल रन्स कितने हो जाएंगे। यहाँ पे आपकी एवरेज कितनी है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर गिवन है, दैट मीन्स कि twenty four into x, twenty four x. अब उसने कहा है कि आ, फोर्टी रन्स दिए उसने फोर विकेट्स पे, दैट मीन्स व्हाट कि एवरेज अगर हम न्यू देखें तो एवरेज कितनी हो गई, यस न्यू एवरेज कितनी आ जाएगी ट्वेंटी फोर एक्स प्लस फोर्टी, पहले विकेट्स कितने थे एक्स, अभी कितने हो गए एक्स प्लस फोर, हाँ जी, कितनी डिक्रीज हो गई average? By one, by one decrease होगी। दैट मीन्स कि पहले कितनी थी आपके पास में एवरेज? 24 थी, अभी कितनी होगी? 23 हो गई। सिंपल सॉल्व करेंगे, you will get the answer. ये हो जाएगा आपका x की वैल्यू आ गई आपके पास में 2 and 5, 52। So answer will be 52। हाँ जी बताइए, कोई डाउट आ रहा हो? Bowling average पे क्वेश्चन आएगा, कर लेंगे। यस, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपके पास? हाँ जी, इन फर्स्ट 10 ओवर, अब बात आ रही है ओवर की, कह रहा है in first 10 over of a cricket game the run rate was only 3.2। Run rate कितनी थी? 3.2। 3.2 दैट मीन्स कि रन रेट क्या है, एक तरह से एवरेज ही है, ठीक है। अभी हमने देखा था कि हाँ जी रन रेट क्या होती है, रन रेट क्या होती है आपके पास में, total run divided by number of over. Okay, तो यहाँ पे रन रेट कह रहा है कि 10 ओवर के अंदर रन रेट कितनी है, 3.2। From here you can find out the total runs. Okay, तो टोटल रन्स कितने हो गए आपके पास में, 32। Okay, now question is what, what should be the run rate in the remaining 40 overs? जो रिमेनिंग 40 ओवर्स उसके अंदर रन रेट कितनी होनी चाहिए to reach a target of 282 runs। अब टारगेट कितना है? यस, टारगेट है आपके पास में 282। दैट मीन्स कि जो रिमेनिंग 40 ओवर्स है उसके अंदर कितने रन्स बनाने पड़ेंगे, रिक्वायर्ड रन्स कितने हैं, इसके अंदर से इसको माइनस कर देंगे। माइनस किया तो वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, यस 250 आ गया। अब रन रेट कितनी चाहिए, यही पूछा ना आपसे, what should be the run rate. Run rate क्या होगी, जितने भी runs required divided by number of overs, number of over remaining कितने हैं 40, तो रन रेट कितनी आ जाएगी आपके पास में 250 डिवाइडेड बाय 40। ओके, ये हो गया आपके पास में चार छह चौबीस, 6.25। So answer will be 6.25। हाँ जी बताओ, कोई डाउट इसके अंदर? क्लियर? रन रेट पे क्वेश्चन आ जाएगा, कर लेंगे। Bowling average, batting average, बिल्कुल। ओके, नेक्स्ट देखिए, यस अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या है, the average score, the average score of a cricketer in 42 innings is 30। 42 innings की कितनी एवरेज स्कोर? 30। दैट मींस कि you can find out the total score, multiply कर देंगे, टोटल स्कोर आ गया। The difference between the maximum and minimum score in the inning is 100. Maximum और मिनिमम कितना है डिफरेंस? 100 गिवन है। If these two innings are not taken into consideration, then average score of the remaining 40 innings is 28. कह रहे कि अगर इन दोनों को ना ले, किन दोनों को ना ले, मैक्सिमम और मिनिमम जिसके अंदर रन्स बने हैं, कह रहे उन दोनों इनिंग्स को अगर हम ना कंसीडर करें तो कितनी इनिंग्स रह जाएंगी, 42 थी, 40 रहेगी, ठीक है। और स्कोर कितना रह गया? 28। Calculate the maximum run scored by him in an inning. Question clear है सभी को? अब देखो 42 इनिंग्स का अगर मैं टोटल करूं कितना हो गया? 42 इंटू 30 कितना आ गया ये आपके पास में? अगर मैं 40 इनिंग्स का टोटल करूं, टोटल रन्स, तो कितने आ गए आपके पास में? 40 इनिंग्स का इसने कहा 28, ये हो गया आपके पास में आठ चौके बत्तीस, चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह सौ बीस। ओके, तो अब देखिए उसके बाद में, हाँ जी ये हो गया आपके पास। अब उसने क्या करना है, अब इन दोनों का अगर मैं डिफरेंस लेती हूँ तो डिफरेंस किसके इक्वल आ जाएगा? यस, दोनों का जो डिफरेंस है डिफरेंस किसके इक्वल आ जाएगा? ये आपके पास में डिफरेंस आ जाएगा आपका मैक्सिमम जिसके अंदर रन्स बने, ठीक है, और जिसके अंदर मिनिमम रन्स बने, क्योंकि जो दो इनिंग्स हमने एक्सक्लूड करी है वो दोनों कौन सी हैं, जिसके अंदर मैक्सिमम और मिनिमम स्कोर बना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया आपके पास में 140 आ गया, 140 आ गया। अब मैक्सिमम प्लस मिनिमम कितना है? 140, और यहाँ पे क्या कह रहा है, डिफरेंस कितना है? 100। दैट मीन्स कि मैक्सिमम के अंदर से अगर मैं मिनिमम का डिफरेंस देखती हूँ तो ये कितना आ रहा है आपके पास में? 100। मीन्स व्हाट, मिनिमम की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में? 20, और मैक्सिमम की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में? यस, मैक्सिमम की वैल्यू कितनी आ गई? 120। तो आंसर क्या आ जाएगा? 120। बताइए कोई इसके अंदर डाउट, कोई इसके अंदर डाउट? बिल्कुल क्लियर है, सिंपल था। ध्यान यहाँ पे देना है, उसने कहा कि दो को अगर मैं एक्सक्लूड कर दूं, दो को अगर मैं एक्सक्लूड कर दूं तो कितनी इनिंग रहेगी? 40 इनिंग्स रहेगी, और फिर एवरेज कितनी होगी? 28। तो मैंने यहाँ पे देखा कि अगर दोनों को मैं माइनस कर देती हूँ तो मेरे पास मैक्सिमम और मिनिमम का सम आ जाएगा। कितना आ गया आपके पास? 140। और साथ में उसने मैक्सिमम इनिंग वाली जो और मिनिमम रन जिसमें बनाए थे वो वाली इनिंग, दोनों का डिफरेंस गिवन था दोनों को, तो दो इक्वेशन बन गई। जब भी इस तरह की इक्वेशन बनती है तो मिनिमम वैल्यू क्या आएगी? दोनों का difference divided by 2 means 40 by 2 20 आ गया, और आपके पास मैक्सिमम कितना आ जाएगा? Sum divided by 2, that means कि 240 बाई 2 कितना आ गया? 120। ओके क्लियर? हाँ जी, अगर समझ आ रहा है तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे वीडियो को। समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे अपने फ्रेंड्स के साथ में। नेक्स्ट देखिए क्या नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, average score of Sachin in his initial 40 matches is A. Average अब यहाँ पे ए गिवन है, एक वेरिएबल गिवन है आपके पास में। In next two matches he score 112 and 99 run, so that the average increase by 2 run. तो एवरेज कितनी बढ़ गई? 2 रन से बढ़ गई। Find the new average, new average आपको कैलकुलेट करनी है। अब देखो एवरेज कितनी गिवन है? 40 की। ए दैट मीन्स कि जो 40 मैचेस हैं उसके टोटल रन्स कितने बनेंगे, 40 ए, मल्टीप्लाई कर देंगे। अब उसने क्या कहा है साथ में, उसने दो मैच और खेले और जिसमें रन कितने बनाए हैं 112 एंड 99, दैट मीन्स कि 42 मैचेस के टोटल रन्स कितने हो गए, 40 ए तो पहले ही थे 40 मैचेस के, दो और है, दोनों का टोटल कितना हो गया 112 प्लस 99, कितना हो गया आपके पास में, यस ये हो गया आपके पास में 112 से 212, 211। अब एवरेज कैसे कैलकुलेट करते हैं, total runs divided by total number of matches, total innings. Okay, तो एवरेज कितनी आ गया आपके पास में, 40A plus 211 divided by कितने मैच हैं, 42 मैचेस है, और ये कितना कह रहा है, इंक्रीज हो गई बाई 2, पहले कितनी थी ए, अब कितनी होगी ए प्लस 2। ओके, कितना हो गया 40A plus 211 is equal to 42A plus 84। That means कि 2A is equal to कितना हो गया ये आपके पास में, हाँ ये वैल्यू आ गई बेटा 11 में से 4 गए 7, 10 से 8 गया 2, 127 आ गया। ओके, ये हो गया आपके पास में ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये हो गया दो छक्के बारह, दो तिया छः, सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव। तो ए की वैल्यू आ गई आपके पास में 63.5। और क्वेश्चन यहाँ पे आपके पास क्या है, फाइंड न्यू एवरेज। तो न्यू एवरेज में उसने क्या कहा, इंक्रीज बाई 2, तो न्यू एवरेज कितनी हो गई प्लस 2, दैट मीन्स कि 65.5। So answer will be 65.5, 65.5। Okay, yes, next देखिए, हाँ जी नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sachin Tendulkar has a certain average for 11 innings. 11 innings तक के उसके कुछ एवरेज है। अब अगेन यहाँ पे एवरेज नहीं गिवन है, you can consider it a कि ए एवरेज है। In the 12th inning he score 120 runs and thereby increase his average by 5 runs, then find his new average. अब देखो जैसे लास्ट क्वेश्चन था वैसे ही उसमें दो इनिंग्स थी, दोनों की टोटल कर लिए थे हमने, यहाँ पे एक इनिंग और ऐड होगी। तो देखो दैट मीन्स व्हाट कि टोटल कितना हो गया आपका 12 ए हो गया। ट्वेल्थ इनिंग के अंदर उसने कितना स्कोर बनाया 120 का। टोटल नंबर ऑफ इनिंग्स कितनी हो गई अब 12। अब एवरेज कितनी इंक्रीज हो गई 5 से। ओके, तो ये हो गई आपके पास में वैल्यू 11 A plus 120 divided by 12 A plus 60। That means A की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास 40। हाँ जी, ए की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, आ, ये बेटा 120 है, 60 आएगा।
ये हो गया ना, यस, हाँ ये हो गया आपके पास में 60। This is a, confuse नहीं होना, ए। तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास में 60। अब यहाँ पे एक पॉइंट और है, ये जो 60 आया ये क्या आई है अपने पास में, ओल्ड एवरेज है ये। न्यू एवरेज क्या हो जाएगी, न्यू एवरेज 5 रन से इंक्रीज होगी, दैट मीन्स कि 60 प्लस 5, दैट मीन्स 65। सो आंसर यहाँ पे 60 नहीं आएगा, क्या आएगा आपके पास में 65। Okay, so 65 will be the correct answer. I hope अब इस तरह का अगर कोई भी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कर लेंगे सभी, सभी कर लेंगे। ये बेटा फ्री वार्म अप कोर्स है, सभी ने रजिस्टर करना है इसको। फ्री वार्म अप कोर्स है, कोई चार्जेस नहीं है, एक एक कंसेप्ट क्लियर करवा रहे हैं हम आप लोगों के। ये काफी हेल्पफुल रहने वाला है। अभी टाइम है सीसेट के एग्जाम में, आप अपने अपने कंसेप्ट क्लियर कर सकते हो, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में आने हो गए बंद, क्वेश्चन आ रहे हैं आपके, अ, कंसेप्ट बेस्ड, ठीक है। कंसेप्ट क्लियर होगा तो चीज जैसे मर्जी क्वेश्चन आ जाए डेफिनेटली कर लोगे। अगर आपका कंसेप्ट ही क्लियर नहीं है तो उस केस में क्या करोगे, जब कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो थोड़ा सा क्वेश्चन घुमा के दे दिया, वहीं पे रुक गए हम। तो इसलिए कंसेप्ट क्लियर करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। So students, it was all for today, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू।